हम फौजी इस देश की धड़कन हैं।
हौसले के तर्कस में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। तभी तो कहता है मेरे दोस्त कि वो नशा कहाँ तेरे बाबू सोने के प्यार में, जो नशा है एक फौजी के किरदार में। नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Army Study पर। आपके साथ आपका दोस्त बिजभाई लेकर वो क्वेश्चन से जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। आज का सेशन मेरे दोस्त बहुत ही इंपॉर्टेंट यूजफुल होने वाला है। इस सेशन के अंदर मेरे दोस्त आपको आर्मी एग्जाम के लिए सामान्य विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करवाएंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप indain army exam का मेरे दोस्त पेपर देने बैठोगे तो भाग ब के अंदर मेरे दोस्त आपको जनरल साइंस के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। पंद्रह क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा। इस तीस नंबर के मैटर पे दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे। बारह प्लस का अगर आप सही और सटीक आंसर देते हो तो वाकई में आपकी तैयारी सराहनीय है। बेझिझक आप तैयारी कीजिए, सफलता मेरे दोस्त आपको सुनिश्चित मिलेगी। तो हम ज्यादा बातें ना करते हुए दोस्तों फाइनली अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं। एक बार पुनः सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। जिस दोस्त ने लाइक नहीं किया तो वो सबसे पहले लाइक कीजिए और पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना, क्योंकि हम चार ऑप्शनों के बारे में मेरे दोस्त डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइनली हम दोस्तों बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन मेरे दोस्त आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। क्वेश्चन कहता है, अबिंदुकता मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? आंत, यकृत, आंख और दृष्टि या फेफड़े। ये बताइए। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, सोच समझ के इसका आंसर आप सभी को मेरे दोस्त देना है। इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन सी बता रहे, आंख और दृष्टि, वो बिल्कुल सही बता रहे, बहुत अच्छा। आप ध्यान लगा के सुनिए मेरे दोस्त, आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है टाइफाइड से हमारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो मेरे दोस्त आपको आंत करके आना है, ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों पीलिया से मानव शरीर का जो प्रभावित अंग होता है उसका नाम है दोस्तों यकृत, ये आपको ध्यान रखना है। निमोनिया से प्रभावित होने वाला अंग है मेरे दोस्त फेफड़े, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, आंखों को स्वस्थ रखने के लिए कौन सा विटामिन सहायक है? यह बताइए। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है और अब की बार आपके एग्जाम में पूछे जाने की हंड्रेड परसेंट संभावना है। Vitamin A, vitamin C, vitamin D या विटामिन ई। ये बताइए मेरे दोस्त, आंखों को स्वस्थ रखने के लिए किस विटामिन का प्रयोग किया जाता है? आंखों को स्वस्थ रखने के लिए कौन सा विटामिन सहायक है? यह बताइए। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन ए बता रहे हैं वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। इसी विटामिन की कमी के कारण मेरे दोस्त आपके एग्जाम में इस क्वेश्चन को ऐसे पूछा जाता है कि रात का अंधत्व किस विटामिन की कमी के कारण होता है, तो विटामिन ए के ही विटामिन ए की ही कमी के कारण होता है रात का अंधत्व। ये सर्वाधिक दोस्तों ध्यान रखना गाजर के अंदर पाया जाता है। इसकी कमी से रोग रतौंधी होता है। इसका रासायनिक का नाम रेटिनॉल होता है। इसकी खोज मेरे दोस्त मैकुलम ने की थी, यह आप सभी को ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में दोस्तों विटामिन सी से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं। एक तो क्वेश्चन ऐसा बनता है कि सर्वाधिक विटामिन किस में पाया जाता है, तो आंवले में पाया जाता है। फिर आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि दांत व मसूड़ों से खून आना किस विटामिन की कमी का कारण है, आपको विटामिन सी करके आना है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। इसकी कमी से रोग स्कर्वी होता है, यह आपको मेरे दोस्त ध्यान रखना है। इसकी खोज की थी मेरे दोस्त हॉलकट ने। दोस्तों विटामिन डी आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, हड्डियों से संबंधित विटामिन कौन सा है या किस विटामिन के कारण हड्डियां मजबूत होती है, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है विटामिन डी। तो विटामिन डी एकमात्र ऐसा विटामिन है जो हमें सूर्य से प्राप्त होता है और हमारे शरीर में त्वचा के नीचे ये बनता है, ये आपको ध्यान रखना है। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरोल होता है। इसकी कमी से रोग रिकेट्स होता है, ये हड्डियों से संबंधित है, ये आपको ध्यान रखना है। विटामिन डी के खोजकर्ता हॉपकिंस थे, ये आपको जरूर ध्यान रखना है। विटामिन ई से आपके एग्जाम के अंदर मेरे दोस्त डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि नपुंसकता या बांझपनता किस विटामिन की कमी के कारण होता है, आपको विटामिन ई करके। इसका रासायनिक नाम होता है मेरे दोस्त टेकोफेरोल और इसकी कमी से नपुंसकता या बांझपनता रोग होता है। इसे सौंदर्य या सुंदरता का विटामिन भी कहा जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, मानव शरीर में पाचन का कार्य किस अंग में संपन्न होती है? मानव शरीर में पाचन का कार्य किस अंग से संपन्न होती है, यह आप सभी को बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। बड़ी आंत, छोटी आंत, मुंह है या इनमें से कोई नहीं, ये बताइए। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा जो दोस्तों ऑप्शन बी बता रहे छोटी आंत, वो बिल्कुल सही बता रहे। मेरे दोस्त आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, जल का अवशोषण कौन सी आंत करती है, तो उसमें 90% स्टूडेंट छोटी आंत करके आते हैं। ध्यान रखना, जल का अवशोषण बड़ी आंत करती है। और आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि भोजन का पाचन कहां से प्रारंभ होता है, तो ये मेरे दोस्त मुंह से प्रारंभ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, मानव शरीर में हड्डी एवं दांतों की संरचना के लिए आवश्यक होता है कैल्शियम और फास्फोरस, क्लोरीन, ऑक्सीजन या CO2। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। इसका राइट आंसर होगा जो दोस्त ऑप्शन ए बता रहे हैं कैल्शियम और फास्फोरस, वो बिल्कुल सही बता रहे, बहुत अच्छा। मेरे दोस्त एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है जल को शुद्ध करने वाली गैस कौन सी है, तो मेरे दोस्त आपको क्लोरीन करके आना है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है आग जलाने में सहायक गैस कौन सी है, तब मेरे दोस्त आपको ऑक्सीजन करके आना है, ये आपको ध्यान रखना है। और आग बुझाने में सहायक गैस है कार्बन डाइऑक्साइड CO2। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, चिली साल्ट पीटर का रासायनिक सूत्र क्या है, ये आप सभी को बताना है। चिली साल्ट पीटर का आपको रासायनिक सूत्र बताना है। H N O three, K C L, N A two C O three, N A N O three. ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है।
इसका राइट आंसर जो दोस्त ऑप्शन डी बता रहे N A N O three, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। बहुत अच्छा, अब ध्यान लगा कि सुनिए मेरे दोस्त, आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है नाइट्रिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है, तब मेरे दोस्त आपको एच एन ओ थ्री करके आना है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है पोटेशियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र क्या है, तब मेरे दोस्त आपको के सी एल करके आना है। फिर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या है, तो सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र है N A two C O three. बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, न्यूटन के पहले सिद्धांत को कहा जाता है जड़त्व का सिद्धांत, संवेग का नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का सिद्धांत या सभी। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन ए बता रहे हैं जड़त्व का सिद्धांत, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। न्यूटन के पहले सिद्धांत को मेरे दोस्त जड़त्व का सिद्धांत या गैलीलियो का नियम भी कहा जाता है। ये आपको मेरे दोस्त ध्यान रखना है। अगर हम इसके एक एग्जाम्पल के मेरे दोस्त बात करें तो आप ध्यान लगा के सुनिए, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है रुकी हुई गाड़ी के अचानक चलने पर उसमें बैठे यात्री का पीछे की ओर झुकना किस नियम पर आधारित है, तब मेरे दोस्त आपको जड़त्व का सिद्धांत, जड़त्व के नियम या न्यूटन की गति के पहले नियम पर आपको करके आना है। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है न्यूटन की गति के दूसरा दूसरे नियम को कहा जाता है, तो दूसरे नियम को संवेग का नियम कहा जाता है। इसका मेरे दोस्त एग्जाम्पल जैसे क्रिकेट की जो बॉल आती है मेरे दोस्त, उसको कैच पकड़ते समय दोस्तों जो हाथों को हम पीछे की ओर लेते हैं गेंद का वेग कम करने के लिए, तो दोस्तों वो होता है संवेग के नियम पर आधारित है। ठीक है, क्रिया प्रतिक्रिया ये मेरे दोस्तों न्यूटन की गति का तीसरे नियम पर आधारित है, क्रिया प्रतिक्रिया का सिद्धांत। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो बंदूक से गोली छोड़ते समय पीछे की ओर झटका लगना मेरे दोस्त क्रिया प्रतिक्रिया न्यूटन की गति के तीसरे नियम पर आधारित है। ये आपको मेरे दोस्त ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है हिस्टोलॉजी अध्ययन है कवकों का, शैवालों का, ऊतकों का या त्वचा का। ये बताइए मेरे दोस्त हिस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? बिल्कुल इसका राइट आंसर ऑप्शन सी जो दोस्त बता रहे हैं ऊतकों का, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। बहुत अच्छा मेरे दोस्त एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, तो कवकों का अध्ययन किया जाता है माइकोलॉजी में। फाइकोलॉजी के अंदर मेरे दोस्त ध्यान रखना, फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। और फिर आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है मानव त्वचा का अध्ययन किस में किया जाता है, तो मानव त्वचा का अध्ययन मेरे दोस्त डर्मेटोलॉजी में किया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एंटीमनी का प्रतीक क्या है, S B W H G या ए यू। ये बताइए एंटीमनी का रासायनिक सिंबल आप सभी को बताना है। इसका राइट आंसर होगा जो दोस्तों ऑप्शन ए बता रहे एस बी, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। अब देखिए मेरे दोस्त आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है टंगस्टन का रासायनिक सिंबल क्या है, तब आपको डब्लू करके आना है। दोस्तों चांदी का रासायनिक सिंबल होता है एच जी और सोने का रासायनिक सिंबल होता है ए यू. बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध को दर्शाता है, वी बराबर I R, E बराबर M C square, M G H, एक बट्टा दो एम वी स्क्वायर। ये बताइए मेरे दोस्त, क्वेश्चन है ये बहुत ही शानदार है। इनमें से कौन सा संबंध है जो आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध को दर्शाता है? बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन बी बता रहे ई बराबर एम सी स्क्वायर, वो बिल्कुल सही बता रही है। बहुत अच्छा, आपके एग्जाम में आने के मेरे दोस्त हंड्रेड परसेंट चांस है। ओम का नियम है तो ओम का नियम है वी बराबर I R. और अभी जो एग्जाम हुआ था मेरे दोस्त, उसके एग्जाम में क्वेश्चन आया था स्थितिज ऊर्जा का सूत्र है, तो स्थितिज ऊर्जा का सूत्र है एम जी एच, और गतिज ऊर्जा का सूत्र है मेरे दोस्त एक बट्टा दो एम वी स्क्वायर. और बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, टिटनेस रोग होता है विब्रियो कोलेरी, साल्मोनेला टाइफी से, क्लोस्ट्रीडियम से या माइक्रोबैक्टीरियम लेफ्री से। ये बताइए टिटनेस रोग होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जो दोस्त बता रहे हैं क्लोस्ट्रीडियम, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। बहुत अच्छा मेरे दोस्त, ध्यान रखना आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि हैजा किस जीवाणु के कारण होता है, तब आपको विब्रियो कोलेरी करके आना है। टाइफाइड होता है मेरे दोस्त साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के कारण, यह आपको ध्यान रखना है। कुष्ठ रोग होता है मेरे दोस्त माइक्रोबैक्टीरियम लेफ्री के द्वारा, यह आपको ध्यान रखना है। जितने भी अदर फैक्ट बोले उसको ईमानदारी से मेरे दोस्त आप नोट करते चलिए। मान के चलिए पूरा सेशन देखने के बाद इतना शानदार कंटेंट आपके पास हो जाएगा जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, आलू चिप्स के पैकेज में किस गैस का उपयोग होता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, CO2 या CO, ये बताइए क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन जो बी बता रही है नाइट्रोजन, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। बहुत अच्छा दोस्तों, ब्रह्मांड के अंदर सर्वाधिक गैस होती है हाइड्रोजन, ये आपको ध्यान रखना है। वायुमंडल में सर्वाधिक गैस होती है नाइट्रोजन, और दोस्तों वायुमंडल के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का जो प्रतिशत होता है वो होता है पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत, ये भी आप ध्यान रखना। यो मेरे दोस्त ये सर्वाधिक जहरीली गैस है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, भाप इंजन का आविष्कार किसने किया? जेम्स वाट, रोंटजन, कैवेंडिश या बैटिंग? ये बताइए क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। भाप इंजन का आविष्कार, बिल्कुल ऑप्शन ए जो दोस्त बता रहे हैं जेम्स वाट, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। बहुत अच्छा, वाकई में आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है मेरे दोस्त। इस बार चाहे पेपर का लेवल कैसा भी आए, आपका क्वेश्चन मेरे दोस्त गलत नहीं होगा, ये मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूं। आप तो बस इसी जोश और जुनून के साथ मेरे दोस्त पढ़ते रहिए, सफलता आपको इस बार डेफिनेटली मिलेगी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। बहुत अच्छा। एक्स किरणों की खोज मेरे दोस्त रोंटजन ने की थी और हाइड्रोजन की खोज मेरे दोस्त कैवेंडिश ने की थी, ये आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है इंसुलिन की खोज किसने की, तो बैटिंग बेस्ट ने मेरे दोस्त इंसुलिन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला उपकरण है, यह आप सभी को बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। विद्युत मोटर, डायनेमो, लाउड स्पीकर या माइक्रोफोन, इस प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में हर बार देखने को मिलता है मेरे दोस्त। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जो दोस्त बता रहे हैं लाउड स्पीकर, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। अब ध्यान लगा के सुनिए, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला उपकरण कौन सा है? तो मेरे दोस्त ध्यान रखना, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला उपकरण है विद्युत मोटर, यह आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला उपकरण कौन सा है? तब मेरे दोस्त आपको डायनेमो करके आना है। ध्यान रखना, डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, यह आपको ध्यान रखना है। हमारे दोस्त आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला उपकरण कौन सा है? तो मेरे दोस्त आपको माइक्रोफोन करके आना है। माइक्रोफोन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेना। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा के अंदर कन्वर्ट करता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा होता है? रेडियो कार्बन डेटिंग से, नाइट्रोग्लिसरीन से, डॉपलर प्रभाव या नाभिकीय संलयन। बहुत ही शानदार ही नहीं मेरे के दोस्त, लाजवाब क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो दोस्त बता रहे रेडियो कार्बन डेटिंग, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, बहुत अच्छा। वाकई में आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। लेकिन इससे पहले जितने भी नौजवान जो सुन पा रहे हैं, एक बार आप सेशन को प्यार से दिल से मेरे दोस्त लाइक कीजिए। बाकी हम ऑप्शनों के बारे में आपको बताते हैं। इससे पहले आप मेरे दोस्त एक बार जितने भी नौजवान जो तैयारी कर रहे हैं भारतीय सेना की, एक बार आप सेशन को मेरे दोस्त सभी एक साथ लाइक कर दीजिए ताकि हमें मोटिवेट मिले और हम आपको एक से बढ़कर एक क्वेश्चन मेरे दोस्त दिन प्रतिदिन प्रोवाइड कराएं, ताकि आपकी सफलता में किसी भी प्रकार की इस बार मेरे दोस्त कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब ध्यान लगा कि सुनिए, आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है डायनामाइट बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तब मेरे दोस्त आपको नाइट्रोग्लिसरीन करके आना है, या आपको ध्यान रखना है। फिर ध्यान लगा के सुनिए, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिग बैंग थ्योरी किस सिद्धांत पर आधारित है? तब मेरे दोस्त आपको डॉपलर प्रभाव करके आना है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है हाइड्रोजन बम किस पर आधारित है? तो यह नाभिकीय संलयन पर आधारित है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, आपातकालीन ग्रंथि है पीयूष, यकृत, थायराइड या इनमें से कोई नहीं। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। बिल्कुल ध्यान रखना, बहुत अच्छा। ऑप्शन डी जो दोस्त बता रहे वो बिल्कुल सही बता रहे। आपातकालीन ग्रंथि है मेरे दोस्त एड्रिनल, ध्यान रखना, जिस दोस्त को नहीं पता है नोट कर लेना, एड्रिनल ग्रंथि है मेरे दोस्त आपातकालीन। ठीक है, पीयूष ग्रंथि है मेरे दोस्त, ये मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है, इसे मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। यह मटर के दाने के समान होती है, यह आप जरूर ध्यान रखना। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है मेरे दोस्त यकृत, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। मेरे दोस्त थायराइड ग्रंथि है, ये गले के अंदर पाई जाती है, एच आकार की होती है, ये आप जरूर ध्यान रखना। तो मेरे दोस्त अब आप ईमानदारी से बताइए, आप इन पंद्रह में से मेरे दोस्त कितने क्वेश्चंस का राइट और सटीक जवाब देते हो। अगर आप बारह प्लस का मेरे दोस्त राइट जवाब देते हो तो बेझिझक आप मेरे दोस्त indain army की तैयारी करते रहिए, सफलता आपको डेफिनेटली मिलेगी। आप इसी जोश और जुनून के साथ पढ़ते रहिए मेरे दोस्त, इस बार आपका सपना जरूर पूरा होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की क्लास आप सभी दोस्तों को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, अपने तमाम अजीज मित्रों के साथ शेयर कीजिए और एक बार सभी दोस्त जयकारा लगाएंगे भारत माता का। सभी जहां पर बैठे हैं कमेंट बॉक्स में भी लिखना है और जहां पर बैठे हैं वहां पे भी बोलना मेरे दोस्त भारत माता की। जहां पर बैठे हैं वहां पे बोलिए जय, क्योंकि अब टिकटॉक वगैरह सब बंद हो गया है मेरे दोस्त। इस बार बोलिएगा भारत माता की जय। ठीक है, मिलते हैं आप सभी को वापस नेक्स्ट क्लास के अंदर। जय हिंद, वंदे मातरम। खुश रहिए, मस्त रहिए।